Hi everyone, good evening, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो सोमवार के दिन का वीडियो है ये, शाम का टाइम है, अभी जो है साढ़े तीन बज रहे हैं। तो मैं यहाँ पे जो है कपड़े वगैरह लेके बैठ गई हूँ प्रेस करने के लिए। तो कपड़े तो ख़त्म ही नहीं हो रहे हैं प्रेस करने वाले, धुलने वाले तो होता है कि एक दिन दो दिन अच्छे से मतलब लगातार धुलाई कर दो, साफ़ हो जाते हैं, तो एक दो दिन थोड़ा सा रेस्ट भी हो जाता है धोने से। डेली यूज के कपड़े जैसे एक दो तो रोज़ ही निकलते हैं, लेकिन ज़्यादा कपड़े रोज़ नहीं होते हैं। लेकिन ये प्रेस करने वाले कपड़े ना मेरे कभी ख़त्म ही नहीं होते हैं। मतलब आज मैं करती हूँ, उसके बाद अगले दिन अगर नहीं किया तो उसके अगले दिन ना फिर से कपड़े हो ही जाते हैं। जैसे लगता है ना कि बढ़ते रहते हैं, तो वही है जैसे धुलते जाते हैं। और फिर एक दिन में प्रेस धुलने को तो ढेर सारा धो देती हूँ, लेकिन प्रेस करने का काम जो है ना एक ही दिन में बहुत ज़्यादा नहीं हो पाता है। चार पाँच, किसी दिन छः सात भी कर लेती हूँ, मूड बना के बैठती हूँ तो। और किसी दिन ऐसा भी होता है कि सिर्फ एक दो ही किया, जैसा टाइम रहता है उस हिसाब से करती हूँ। तो आज अभी जो है ना मुझे चाय वगैरह शाम की नहीं बनानी है, क्योंकि पापा हैं नहीं, तो वही हो रहा था कि मतलब पापा आ जाएंगे तो शायद बनाना पड़े, लेकिन फिर उन्होंने फ़ोन किया कि मैं नहीं आऊँगा, थोड़ा लेट ही आऊँगा, तो नाश्ता वगैरह कुछ मत बनाना, ये भी अभी नहीं आए हैं। तो ये था कि अभी चाय नहीं बनाना है, तब तक ये जो है कपड़ों का काम ही ख़त्म कर लेती हूँ। और ये ना जैसे प्रेस करने वाले कपड़े एक वहाँ पे मैंने बाल्टी रखी हुई है उस वाले रूम में, उसी में रख देती हूँ ना, तो और भी ज़्यादा जो है एकदम इसमें जो है सिकुड़न आ जाती है। तो फिर कॉटन वगैरह के रहते हैं ना, बहुत टाइम लगता है प्रेस करने में। तो बस वही टीवी चला दिया था मैंने। प्रेस करते टाइम यही रहता है कि टीवी वगैरह चलता रहता है ना, तो काम भी होता रहता है और जैसे बोरियत भी नहीं महसूस होती है। नहीं तो ऐसे प्रेस करो या मोड़ने वाला काम करो ना, तो अकेले अकेले जैसे बड़ा बोरिंग सा लगता है। टीवी वगैरह चलता रहता है ना तो काम हो जाते हैं, पता नहीं चलता है। तो कपड़े मैं प्रेस कर ही रही थी, तब तक बीच में जो है ना लाइट चली गई, तो फिर ऐसे ही छोड़ दिया कि लाइट आएगी तो मैं करूँगी। और तब तक जो कपड़े सूखे हुए थे कल के, कल संडे के दिन ना बहुत ज़्यादा कपड़े साफ़ हुए थे। आज मैंने कोई कपड़ा वगैरह कुछ नहीं धुला है, कल के ही सारे हैं जो है। तो कल जो है ऐसे ही ला के उसी रूम में रखा हुआ था, अभी जो है यहाँ पे ले आई हूँ इस रूम में। कब का मैं ले आई हूँ, वही सोच के ले आई थी कि लाइट अगर नहीं रहेगी तो कपड़ों का काम करूँगी और मोड़ने का, और अगर लाइट रहती है तो प्रेस करने का काम होगा।
एक शर्ट मैंने ऐसे ही देखिए प्रेस के पास लगा के रखा हुआ है, तो तीन चार मैंने किए थे और ये वाला शर्ट ना मैंने पूरा ही प्रेस कर लिया है, बस थोड़ा सा बचा हुआ था। तो वही वेट कर रही थी कि लाइट आ जाए तो प्रेस करके ही फिर हटूँगी, क्योंकि अब इनके भी आने का टाइम हो रहा था ना, तो फिर ये सब ताम झाम जो है हटा लेती हूँ। तो वही, और जब तक कपड़े मैं मोड़ रही थी ना, आधा ही मैंने मोड़ा तब तक ये आ भी गए, तो फिर सारा काम ऐसे ही छोड़ दिया। उसके बाद यहाँ पे चाय बनाने लगी, तो तीनों जन के लिए है, तन्मय को भी था कि ज़रा चाय हमको भी दे दीजिए, उसके भी सर में ना हल्का हल्का दर्द हो रहा है। ये मौसम इतना ख़राब इस टाइम पे चल रहा है ना कि किसी का हो ही नहीं रहा है कि मतलब तबीयत ऐसा कोई नहीं है जो ये कहे कि हाँ एकदम अच्छे से है, फिट है, मतलब कोई दिक्कत नहीं है, कुछ ना कुछ सभी को इशू है। तो वही चाय वगैरह पीने के बाद यहाँ पे जो है ये मक्खन निकाल के रखा हुआ था फ्रिज से, तो इसको भी जो है हो गया था ज़्यादा ही, जितना मैं बाउल में भर के रखती हूँ ना उससे ज़्यादा हो गया। तो वही इस समय जो है तबीयत मेरी गड़बड़ ही चल रही है और कई दिनों से गड़बड़ चल रही है। मैं रोज़ ही ब्लॉग में बता ही रही हूँ कि तबीयत कई दिनों से ख़राब चल रही है। उसमें हो ये रहा है कि किसी दिन मैं जैसे सही लगता है और किसी दिन ना इतना ज़्यादा आलस आता है, इतना ज़्यादा मतलब शरीर में दर्द, बहुत दिक्कत हो जाती है। तो वही तीज के एक दो दिन पहले तक तो थोड़ा रेस्ट हो गया था, तो मुझे लगा कि अब मैं सही हो गई हूँ। दवा मैंने ली भी थी, मतलब जितना कोर्स था मैंने पूरा किया था, उसके बाद दवा छोड़ दी। फिर तीज का व्रत हुआ और पारन वाले दिन ना आ, खाना खाने के बाद वही इसके पहले वाले ब्लॉग में मैंने बताया कि दिक्कत हुई, तो फिर मुझे लगा कि शायद व्रत था कल का, तो आज खाना खाया है तो हो सकता है उसकी वजह से दिक्कत हो। लेकिन रात तक ना मेरी तबीयत ज़्यादा ही ख़राब हो गई। फिर संडे के दिन भी वही हाल रहा। तो संडे को फिर क्या हुआ कि वो जो है ब्लड टेस्ट कराया, क्योंकि अब ये हो रहा था ना कि इस सीज़न में ज़्यादा बुखार वगैरह, ज़्यादा शरीर में दर्द है, वीकनेस जैसी है, तो फिर ब्लड टेस्ट कराना ज़रूरी है। तो इस वजह से हुआ कि उसके बाद ही जो भी दवा वगैरह लेनी होगी तो रिपोर्ट आ जाएगी, उसके बाद ही स्टार्ट होगा। तो बस वही कल जो है ब्लड गया और शाम तक जो है रिपोर्ट भी आ गई। तो वही रिपोर्ट में वायरल फीवर है, बहुत ज़्यादा कुछ मतलब मैं तो डर रही थी कि कहीं टाइफाइड वगैरह या फिर डेंगू का ना असर हो। मतलब डेंगू का बहुत ज़्यादा कोई लक्षण वगैरह दिख तो नहीं रहा था, लेकिन डर सा मन में बैठा था कि कहीं कुछ दिक्कत ना हो। लेकिन प्लेटलेट्स डाउन है, तो प्लेटलेट डाउन होते हैं ना तो वही होता है कि अगर ज़्यादा डाउन हो गए तो फिर दिक्कत बढ़ जाएगी। तो अभी बहुत ज़्यादा कम नहीं है, लेकिन फिर भी कम वाले मतलब हो रहा था कि अगर मैं ध्यान नहीं दूंगी तो फिर जो है ये डाउन में ही चला जाएगा, उसके बाद दिक्कत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो समय रहते मैंने ब्लड टेस्ट करा लिया। तो अब इसके बाद से ना दवा वगैरह सब जो है चेंज हो गया है थोड़ा सा, मतलब अब जो है प्लेटलेट्स के हिसाब से और वायरल फीवर के हिसाब से जो है दवा चल रही है। तो सुबह के टाइम आज भी मतलब वैसे ही था बहुत ज़्यादा, और ये तो बोल रहे थे कि बिल्कुल भी मतलब हल्का फुल्का खाना पीना जो मतलब ज़रूरी है उसमें भी मेरी हेल्प ले लो, और हेल्प ये करते भी हैं, ऐसा नहीं है कि सारा कुछ मेरे पे ही छोड़ देते हैं। बाकी का सारा काम छोड़ दो, बिल्कुल भी कुछ भी मत करो, दो तीन दिन चार दिन तो बिल्कुल रेस्ट करो, उसके बाद ही सारे काम होंगे। लेकिन वही है, घर के काम पड़े रहते हैं ऐसे ना, तो अपना मन मानता ही नहीं है। मतलब अगर थोड़ा बहुत भी शरीर साथ दे रहा है ना तो होता है कि ये सारे काम निपटा ही लिए जाएं। कल तो मैंने कुछ भी नहीं किया था, ऐसे ही सारा कुछ छोड़ दिया था संडे के दिन। लेकिन आज जो है दवा लेने के बाद, कल रात को ही जब दवा ली मैंने ना, तो मतलब एक ही डोज़ में जो है काफ़ी आराम मिला। फिर सुबह वाली ली तो इस टाइम पे मुझे रेस्ट मिला ना, तो फिर मैंने सोचा कि ये सारे काम जो है धीरे धीरे करके ख़त्म कर लेती हूँ, क्योंकि काम ना बढ़ते ही जाता है, कम नहीं होगा, बढ़ते ही जाएगा। जबकि डेली जो हम काम करते हैं फिर भी अगले दिन के लिए काम रहता ही है, तो फिर सोचिए छोड़ देंगे अगर ना तो और भी ज़्यादा काम बढ़ जाएगा। तो ये होता है ना कभी-कभी इतना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है घर संभालना ना, मतलब हम इतने असहाय हो जाते हैं ना कि चाह के भी जैसे लगता है कि हम कुछ नहीं कर पा रहे हैं। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये हो जाती है ना कि मतलब ये भी हैं तो काम करेंगे तो इनके काम करने का तरीका और हम लोगों के काम करने का तरीका अलग होता है, काफ़ी अलग होता है। मतलब हम काम करेंगे तो वो अपने हिसाब से करेंगे, इन लोगों का है कि बस वही है कि किसी तरह काम निपटाना है, मतलब अगर हम बीमार हैं तो वो काम रुके नहीं। और सबसे बड़े बड़ी चीज़ होती है ना कि वो खाना पीना, मतलब खाना पीना टाइम से सबको मिल जाए, बाकी और काम जो है दो चार दिन बाद ही होंगे। तो बस ऐसे ही चल रहा है। आ, जैसे जैसे आराम हो रहा है वैसे वैसे काम कर रही हूँ, फिर थकान हो जा रही है, दिक्कत हो रही है, तो फिर जैसे का तैसे सब छोड़ भी दे रही हूँ। तो बस वही मलाई मक्खन जो है निकाला, उसको गैस पे भी चढ़ा दिया और उसके बाद ना तुरंत सब्जी भी डाल दी थी। तो आज मैं वो चिचिड़ा हम लोग बोलते हैं, आप लोग की तरफ क्या बोला जाता है पता नहीं, जैसे इधर तो वही चिचिड़ा ही बोला जाता है, तो उसकी सब्जी बना रही हूँ, भुजिया। तो उसको ना थोड़ा सा टाइम लगता है, बहुत टाइम तक भुनना पड़ता है, तो वो मैंने कढ़ाई में डाल दिया है कि वो भुनते रहेगा धीरे धीरे, तब तक जो है मैं इधर के जो है बाकी काम है वो निपटाते रहूँगी। तो कपड़े जो फैले हुए थे बेड पे उन सबको मोड़ा लगाया जो है, जो प्रेस करने वाले फिर से मोड़ के ले तो आई थी कि सारा ही प्रेस कर दूँगी, लेकिन नहीं हो पाया, तो सारा ऐसे ही मोड़ के रख दिया है।
बाद में टाइम और तबीयत के हिसाब से होगा। तो बस यहाँ पे घी हो गया था तो उसको भी ठंडा भी हो गया था तो उसको छान के रख दिया है। और थोड़ा सा जो बचा मतलब लास्ट तक बचा रहता है ना तो उसको जो इस्तेमाल करती हूँ जिस डब्बे में उसमें थोड़ा सा रख देती हूँ। थोड़ी देर तक ना वो मतलब घी निकलता रहता है। उसके बाद जो भी यहाँ पे बर्तन वगैरह हैं इन सबको मल ले रही हूँ, क्योंकि ये भुजिया ना होने में बहुत टाइम लगेगा। जब तक होगा ना तब तक जो है बहुत सारे काम निपटा लूँगी। तो होने के बाद लेट भी थोड़ा सा हो रहा था, उसको ना मैंने डाल दिया था। ऐसे तो सब्ज़ी वगैरह थोड़ी सी जल्दी हो जाती है, लेकिन इसको टाइम लगता है। तो थोड़ा सा मतलब ये हो रहा था कि लेट तो हो ही जाएगा, तो ये सारे काम मैं निपटा लेती हूँ। जो है बाद में रोटी बनाने के बाद बहुत ज़्यादा काम रहेगा नहीं। और फिर ये भी हो रहा है ना कि एक दो घंटे तीन घंटे अगर लगातार मैं काम वगैरह कर ले रही हूँ ना तो उसके बाद बिल्कुल हरारत हो जा रही है, उसके बाद कुछ भी करने का मन नहीं हो रहा है। सबसे ज़्यादा ना वीकनेस बहुत ज़्यादा है, वीकनेस ना बहुत ज़्यादा हो गया है। कभी भी मेरा प्लेटलेट्स वगैरह कभी मतलब ऐसा हुआ ही नहीं था कि कभी डाउन हुआ हो, इस बार पहली बार ऐसा हुआ है। पिछली बार पिछले साल इनको जो है डेंगू हो गया था, तो मैं वही डर रही थी कि कहीं इस बार मुझे ना हो जाए तो फिर दिक्कत बहुत होगी। सबसे ज़्यादा घर की ही चिंता रहती है, अपने आराम से ज़्यादा ना घर की चिंता रहती है कि अगर हमें कुछ हो जाए ना, हम हाउस वाइफ को, हम औरतों को कुछ हो जाए ना, तो पूरा घर जो है मुश्किल हो जाएगा संभालना, बहुत दिक्कत हो जाती है। तो बस इसीलिए ना अपना भी ध्यान रखना होता है कि हम सही रहें अपने लिए भी और घर के लिए भी। तो बस बर्तन वगैरह सारा धुलने के बाद इधर देखिए सब्जी हो रही है, तो अभी भी पूरी सब्जी नहीं हुई है, अभी भी टाइम है। तो मैंने सोचा रोटी बनाते चलती हूँ और पापा को अभी दे दूँगी थोड़ी देर में जो है, क्योंकि उनका ना टाइम वही है फिक्स है। तो मतलब सब्जी हो गई है, वही होता है ना लाल करना होता है उसको, लोहे की कढ़ाई में ही ये भुजिया बनता है और खूब लाल जितना हो जाता है ना उतना ही मतलब ये टेस्टी लगता है। तो होने को हो गई थी, बस वही लाल करना ही बाकी था। तो तेज़ फ्लेम करके ही मैंने उधर रखा हुआ है और इधर रोटी भी बना ले रही हूँ। तो बस पापा को खाना देने के बाद हम लोग भी खा लेंगे। तो वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.